दोस्तों बिलगेर्स कहते हैं कि यदि आप गरीब घर में पैदा हुए तो इसमें आपकी कोई गलती नहीं लेकिन आप गरीब मर जाते हैं तो इसमें बेसक आपकी गलती है दिलगेश कहते हैं कि मैं एक्जाम के कुछ सब्जेक्ट में फेल हो गया और मेरे सारे दोस्त उस सब्जेक्ट में पास हो गए जो पास हो गए वो सब आज मेरी कमपनी में काम करते हैं और मैं उस कमपनी का मालिक हूँ दोस्तों रतन टाटा कहते हैं कि मैं सही फैसले लेने में विश्वास नहीं करता बल्कि फैसले लेकर मैं उन्हें सही साबित कर देता हूँ दोस्तों सौमी विवेकानन्द कहते हैं एक विचार लो उस विचार को अपना जीवन बना लो उसके बारे में सोचो और उसके सपने देखो उस विचार को जीओ अपने मस्तिक मास्वेसियों नसो और सरीर के हर हिस्वे को उस विचार से भर दो और बाकी सभी विचारों को दोस्तों जिन्दगी रास्ता बना बनाया नहीं मिलTPO का दीए जैसा रास्ता BENALIया उसे मैंने जाएक रहा हूं भीलिं容 और जाएक पहसे को अस्तों is एक लागा मिने उसको को कहता उति हुआ हूं जो वज़ा नहीं चाहिए बस एक वज़ा चाहिए उस काम को करने के लिए जो काम आप करना चाहते हैं और जिंदगी में सफन होने के लिए जादा नहीं बस एक ही मकसद काफी है दोस्तों डाक्टर A.P.G. अक्दुल कलाम आजात कहते हैं कि मैं एक हैंसम इंसन नहीं हूँ लेकिन मैं अपना हैंड हर उस इंसन के हाथ में दे सकता हूँ जिसको मेरी जरूरत है सुन्दरता हिरते में होती है, चहरे में नहीं दोस्तों चाइना के सबसे अमीर इंसान अली बाबा कमपनी के फाउंडर जैकमा कहते हैं आज बुरा है कल उससे भी बुरा होगा लेकिन परसों आपकी जीत होगी दोस्तों इस्टीफ जॉक्स कहते हैं कि आपका समय सीमित है इसलिए इसे किसी और की जिंदगी जी कर विर्थ मत कीजिए अपनी जिंदगी को दूसरों के हिसाब से मत चलाईए औरों के विचारों के सोर में अपने अंदर की आवाज को अपने इंसिट्यूशन को मत दुवाने दीजिए दोस्तों इलाउन मास कहते हैं आपको कुछ कर गुजरना है तो आपको बहुत मोटिवेट होना होगा वरना आप हमेशा खुद को दुखी ही करते रहेंगे वैक्ति तब बहतर काम करता है जब उसे अपने लेक्ष के बारे में पता हो कि वह क्या है और क्यूं है दोस्तों रावर्ट कियोस्की कहते हैं कि सबसे सक्तिसाली संपत्ती जो हम सभी के पास है वह है हमारा दिमार्ग अगर इसे सही से प्रिस्षित किया जाए तो या पल भर में आपार पैसा पैदा कर सकता है दोस्तों नेपोलियन हिल कहते हैं कि आप अच्छी तरह से खुद को पैचान लेजिए क्यूंकि आपको आपके सिवा कोई और सफलता नहीं दिला सकता दोस्तों सत्गुरु महराद जी कहते हैं कि जब आपके उपर कोई महत्तपूर जिम्मेदारी होती है तो आप में एक भीतरी ताकत होनी चाहिए जिसे बाहरी परिस्षितियों से डराया धमकाया ना जा सके और ना ही उसे बदला जा सके दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा ऐसे ही मोटिवेशन वीडियो और इस्पाइरेशनल कोर्स देखने के लिए सब्सक्राइब कीजे चैनल को आपका किम्ती समय देने के लिए धन्यवाद